नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका दी HFF Adda में। मेरा नाम है आकाश साक्षी। दोस्तों, खबर सुशांत और दिशा के मौत के कनेक्शन को लेकर, जिसे लेकर तमाम लोग आशंका जता रहे हैं कि हो ना हो किसी एक लॉबी या शख्स ने इन दोनों का कत्ल किया है। और इस कनेक्शन को लेकर ही सुशांत का एक SOS मैसेज भी सामने आया है, जिसमें वो अपनी बहन को कहते हैं कि वो लोग काफी पावरफुल है। कौन है ये लोग, क्या है पूरा मामला, जानते हैं जानकार से। जी हाँ बताएं।
जी बिल्कुल आकाश, एक बड़ा अपडेट है सुशांत सिंह राजपूत के मामले में। जिस तरीके से दिशा सालियान की मौत हुई थी मलाड में चौदहवें फ्लोर से नीचे गिरकर, उसके बाद से ही लगातार ये आशंका जताई जा रही थी कि हो ना हो दिशा सालियान की मौत का कनेक्शन जो है वो सुशांत सिंह राजपूत की मौत से हो सकता है। और इसे ही लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आई है। दरअसल सुशांत सिंह राजपूत का एक SOS मैसेज जो है, यानी कि एक इमरजेंसी मैसेज जो है वो सामने आया है, जो उन्होंने अपनी मौत से ठीक पहले अपनी बहन मीतू सिंह को भेजा था। मीतू सिंह जो कि मुंबई में ही रहती हैं, और ये जो मैसेज भेजा था ये दिशा सालियान की मौत के एक दिन बाद और अपनी मौत से पांच दिन पहले भेजा था। लेकिन इस मैसेज का जो मजमून है वो बताता है कि सुशांत सिंह राजपूत के पीछे कोई बहुत बड़ी ताकत जो है वो पड़ी हुई थी, जिसकी वजह से सुशांत सिंह राजपूत, जिनके पास अपनी खुद की सुरक्षा भी हुआ करती थी, एक सेलिब्रिटी थे, इतना सब कुछ होने के बाद भी सुशांत सिंह राजपूत काफी घबराए हुए थे। और क्या कुछ था जो सुशांत को पता था जिसकी वजह से सुशांत सिंह राजपूत ने अपने मौत की बात जो है वो अपनी बहन से कही थी। जो मैसेज भेजा है SOS, उसका जो मजमून है वो सामने आया है आकाश, वो मैं अपने दर्शकों को हूबहू बता देता हूं कि आखिर सुशांत ने अपनी बहन को जो मैसेज भेजा था उसमें क्या कुछ था। उस मैसेज में साफ तौर पर सुशांत ने लिखा था, मुझे फंसा सकते हैं, मुझे डर लग रहा है, मुझे मार देंगे। ये सुशांत सिंह राजपूत के ही अल्फाज हैं जो उन्होंने मैसेज के तौर पर अपनी बहन मीतू सिंह को भेजे थे। आकाश, फिर से बताता हूं, मुझे फंसा सकते हैं, मुझे डर लग रहा है, मुझे मार देंगे। आखिर वो कौन था जो सुशांत सिंह राजपूत को मारना चाहता था? आखिर वो क्या बात थी जिसकी वजह से सुशांत सिंह राजपूत को लोग मारना चाहते थे? और ये तमाम चीजें जो हैं वो दिशा सालियान की मौत के बाद ही हुई हैं। यानी कहीं ना कहीं उस थ्योरी को एक बार फिर से बल मिलता है, सपोर्ट मिलता है, जो लगातार ये कह रहे हैं कि कोई ना कोई ताकत तो थी जिसने दिशा का मर्डर किया और सुशांत का मर्डर किया। हालांकि इसमें एक और डेवलपमेंट हुई है खबरों के मुताबिक, जिसमें बताया जा रहा है कि दिशा सालियान की मौत होने के बाद में जब एम्बुलेंस ड्राइवर को फोन करके बुलाया गया तो जब तक एम्बुलेंस ड्राइवर जो है वहां पर एम्बुलेंस लेकर पहुंचा, उससे पहले ही दिशा सालियान की बॉडी को एक प्राइवेट कार में डालकर कुछ लोग लेकर चले गए थे, जिसके बाद ड्राइवर भी थोड़ा सा अचंभित हुआ था। आखिर ऐसी कौन सी जल्दी थी कि दिशा सालियान की बॉडी को प्राइवेट कार में डालकर ले गए, ये भी एक बड़ी बात है। और जहां तक सुशांत सिंह राजपूत के मैसेज का सवाल है तो इसको सिद्धार्थ पिठानी के उस बयान से भी जोड़कर देखा जा सकता है, जिसमें खबर आई थी कि सिद्धार्थ पिठानी ने सीबीआई को यह बयान दिया था कि दिशा सालियान की मौत की खबर सुनने के बाद सुशांत सिंह राजपूत जो हैं वो फेंट हो गए थे, यानी कि बेहोश हो गए थे। और जब उनको होश आया था तो वो अपनी जिंदगी को लेकर, अपनी लाइफ को लेकर बहुत ज्यादा डरे हुए थे और वो कह रहे थे I will be killed. इसके हवाले से सिद्धार्थ पिठानी ने अपने बयान में ये भी कहा था कि सुशांत सिंह राजपूत जो हैं वो अपनी सुरक्षा को बढ़ाना चाहते थे। तो कुल मिलाकर इस पूरी थ्योरी में एक बड़ा डेवलपमेंट, एक बड़ा सबूत, एक बड़ा मैसेज कि किस तरीके से अपनी बहन को उन्होंने अपनी मौत से पांच दिन पहले और दिशा सालियान के मौत के ठीक एक दिन बाद ये बात लिखकर भेज दी थी इमरजेंसी मैसेज के तौर पर।
जो कि इस केस में अभी तक का शायद सबसे ज्यादा चौंकाने वाला खुलासा है, क्योंकि ये जो काउंट है, ये जो स्टेटमेंट है, ये सुशांत सिंह राजपूत की मौत से पहले का उनकी खुद की लाइफ को लेकर है, जो इससे पहले अभी तक सामने नहीं आया था। आकाश, एक बड़ी डेवलपमेंट।
जी बिल्कुल, एक बड़ा अपडेट जिस तरह से कई लोग आशंका जता रहे हैं कि सुशांत का कत्ल हुआ है और सुशांत के मौत के पहले से उनका एक SOS मैसेज अपनी बहन को भेजना, जिसमें वो कहते हैं कि वो काफी पावरफुल लोग हैं, मुझे डर लग रहा है, वो लोग मुझे मार सकते हैं। हालांकि इंतजार विसरा रिपोर्ट का भी है, जिसमें एम्स और सीबीआई की टीम आपस में मिलकर उसे पब्लिक करेगी। विसरा रिपोर्ट से ये साफ हो जाएगा कि सुशांत को जहर दिया गया था या नहीं। लेकिन फिलहाल ये एक बड़ा अपडेट सुशांत के केस में निकल कर आया और आगे जो भी डेवलपमेंट इस पर आती रहेगी वो हम आपसे शेयर करते रहेंगे। बहरहाल इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस वीडियो को आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, फॉलो करें।